10 से पंद्रह हज़ार के बजट में इन दोनों 5G फ़ोन, ये है मोटो का G54 और सैमसंग का F15, दोनों में से कौन सा फ़ोन लेना बेस्ट रहेगा? डोंट वरी, बिल्कुल सही वीडियो देख रहे हो, बहुत ही शॉर्ट में एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूँ। आई होप आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, साथ ही साथ सब्सक्राइब करते हुए जाना। अब वैसे तो बॉक्स कंटेंट की बात करना इतना जरूरी नहीं था, लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा जरूरी है। Moto G54 के साथ में चार्जर और कवर दोनों देखने को मिलेंगे, लेकिन सैमसंग के केस में आपको सिर्फ चार्जिंग केबल देखने को मिलता है, तो चार्जर आपको अलग से परचेज करना पड़ेगा। अब लॉन्चिंग ऑफर में तो इसका जो प्राइस है वो टू नाइनटी नाइन है, लेकिन आगे चलकर इसका जो प्राइस पॉइंट है वो थाउजेंड रुपीज के आसपास हो जाएगा, तो ये चीज आप ध्यान में रखना। देखो बिल्ड क्वालिटी दोनों फोन की काफी अच्छी है, दोनों फोन वैसे तो प्लास्टिक बिल्ड लेकर आते हैं, फर्क सिर्फ इतना है कि Moto G54 matte finish लेकर आता है तो जल्दी से गंदा नहीं होगा। वहीं F15 के अंदर ग्लॉसी बैक है तो फिंगरप्रिंट्स के निशान काफी जल्दी पड़ जाते हैं और स्क्रैचेस होने के चांसेस भी थोड़े से ज्यादा है। बाकी इन हैंड फील अगर देखा जाए तो मोटो का थोड़ा ज्यादा बेटर है। दोनों फोन छह हजार एम एच की बैटरी लेकर आते हैं, लेकिन मोटो वाला थोड़ा ज्यादा कंफर्टेबल फील होगा क्योंकि ये 192 ग्राम का है और जो सैमसंग है वो 217 ग्राम का है। बाकी देखो डिजाइन और कंफर्ट ऐसी चीज है कि किसी को कुछ भी पसंद आ सकता है, तो वो आप अपने अकॉर्डिंग देख सकते हो। इसके अलावा मोटो वाले फोन में I P fifty four की रेटिंग है, तो नॉर्मल वाटर स्प्लैशेस से भी कोई दिक्कत नहीं होगी, लेकिन सैमसंग के साथ में ऐसी कोई रेटिंग नहीं है। अब बात करते हैं इन फोन के डिस्प्ले के बारे में, जहां पर आप काफी बड़ा डिफरेंस नोटिस करोगे। मोटो में पंच होल डिस्प्ले दिया है और सैमसंग में यू नॉच डिस्प्ले, और बेजल्स मोटो वाले में थोड़े अच्छे देखने को मिलते हैं, लेकिन क्वालिटी सैमसंग के अंदर ज्यादा बेटर मिलेगी क्योंकि ये डिवाइस एक सुपर एमोलेड डिस्प्ले के साथ आता है, जबकि मोटो वाले में एक एलसीडी डिस्प्ले है। तो चाहे आउटडोर ब्राइटनेस की बात कर लो, डिटेल्स की बात कर लो या फिर इनके कलर्स की, सैमसंग वाले डिस्प्ले ज़्यादा अच्छे कलर प्रोड्यूस करती है। बाकी स्क्रीन रेजोल्यूशन दोनों ही फोन में लगभग सेम सा है, पर साउंड के मामले में मोटो वाला ज़्यादा बेस्ट है क्योंकि यहाँ पर आपको ड्यूअल स्पीकर्स मिलते हैं जो कि डॉल्बी ऑडियो को सपोर्ट करते हैं। वही सैमसंग आता है सिंगल स्पीकर के साथ में, डॉल्बी ऑडियो का सपोर्ट आपको सिर्फ ईयरफोन के केस में मिलता है। अब सॉफ्टवेयर के अंदर कौन सा फोन ज़्यादा बेस्ट है, तो सैमसंग के अंदर आपको लेटेस्ट एंड्रॉइड फोर्टीन देखने को मिलता है, वहीं मोटो के अंदर आपको एंड्रॉइड 13 देखने को मिलेगा। सॉफ्टवेयर अपडेट्स के मामले में सैमसंग ने यहाँ पर बिल्कुल कमाल कर दिया, क्योंकि इस फोन के साथ में आपको चार साल के ओएस अपडेट और पांच साल के सिक्योरिटी अपडेट देखने को मिलेंगे। वहीं मोटो के केस में यहाँ पर आपको सिर्फ एक साल का ओएस अपडेट और दो साल के सिक्योरिटी अपडेट देखने को मिलेंगे। तो सॉफ्टवेयर अपडेट को लेकर कहीं ना कहीं मोटो यहाँ पर पीछे रह जाता है। मोटो वाले के अंदर सॉफ्टवेयर एकदम क्लीन है, कोई एड्स नहीं है, कोई ब्लॉटवेयर नहीं है, जबकि सैमसंग के अंदर ऐसा सीन नहीं है। सैमसंग में आपको थोड़े बहुत ब्लॉटवेयर देखने को मिलते हैं और सॉफ्टवेयर ऑप्टिमाइजेशन के अंदर भी मुझे मोटो वाला थोड़ा ज़्यादा बेटर लगा। वही सैमसंग वाले में जब मैंने यूआई को यूज़ किया तो हल्के फुल्के जिटर्स मुझे अभी देखने को मिल रहे थे, लेकिन स्टिल सॉफ्टवेयर अपडेट्स को लेकर यहाँ पर सैमसंग वाला क्लियर विनर है। अब सीधे परफॉर्मेंस की बात कर लेते हैं, तो दोनों फोन में आपको मीडियाटेक का प्रोसेसर मिलता है। सैमसंग में मीडियाटेक का 6100 प्लस प्रोसेसर है और मोटो में 7020। दोनों device L P D D R four X RAM और यू एफ एस 2.2 का स्टोरेज सपोर्ट करते हैं। अंततः स्कोर अगर आप देखोगे तो Moto G54 यहाँ पर थोड़ा पावरफुल नजर आएगा और ये चीज़ है भी। डे टू डे टास्क से लेकर जो मल्टीटास्किंग है वो मोटो वाले में थोड़ी सी बेटर करने को मिलेगी और गेमिंग भी यहाँ पर Moto G54 ज़्यादा बेटर तरीके से कराएगा। कंसिस्टेंट गेमिंग ये आपको करवा देगा, जबकि सैमसंग वाले में उतनी अच्छी गेमिंग आप नहीं कर सकते। गेमिंग के अंदर ये फोन उतना अच्छे से ऑप्टिमाइज नहीं है, फ्रेम ड्रॉप्स वगैरह काफी ज्यादा देखने को मिलते हैं। इवन जब मैंने इस फोन के अंदर बीजीएमआई को मिनिमाइज करके बाकी एप्लीकेशन को ओपन वगैरह करके चेक करके देखा तो ये फोन काफी ज्यादा लैग करने लगा। तो परफॉर्मेंस को लेकर नो डाउट यहाँ पर Moto G54 थोड़ा सा बेटर निकल कर आता है। एक चीज मैं अपनी तरफ से यहाँ पर ऐड करना चाहूंगा कि अगर आप ये वीडियो देखने के बाद सैमसंग लेने का प्लान कर भी रहे हो तो फोर जी बी वेरिएंट के साथ में ना जाकर यहाँ पर आप सिक्स जी बी वेरिएंट के साथ में जाना, क्योंकि लॉन्ग टर्म के हिसाब से ये आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। क्योंकि मोटो वाले के अंदर तो जो स्टार्टिंग वेरिएंट है वही आपको एट जी बी रैम के साथ में देखने को मिलता है। अब बैटरी फीचर के अंदर दोनों फोन एकदम ज़बरदस्त है, क्योंकि यहाँ पर आपको छह हज़ार एम एच की बैटरी दोनों फोन्स के अंदर देखने को मिलती है। लेकिन चार्जिंग यहाँ पर जो है वो आपको मोटो जी फिफ्टी फोर में थर्टी थ्री वोट की मिलेगी और यहाँ पर ट्वेंटी फाइव वोट की। अब मोटो वाले के अंदर जो चार्जर है वो आपको आउट ऑफ द बॉक्स ही देखने को मिल जाता है, लेकिन सैमसंग वाले के अंदर आपको अलग से परचेज करना पड़ेगा, तो वो कॉस्ट आपकी अलग से लगेगी। तो इस चीज़ का आप थोड़ा सा ध्यान में रखना। अब नेटवर्क की अगर बात करें तो दोनों फोन फाइव जी डिवाइस है, फाइव जी के अच्छे खासे बैंड सपोर्ट करते हैं। मोटो वाले में फाइव जी प्लस मुझे शो कर रहा था, लेकिन सैमसंग वाले के अंदर मुझे फाइव जी प्लस देखने को नहीं मिला। अब फाइव जी नेटवर्क को लेकर एक चीज मैं यहाँ पर ऐड करना चाहूंगा जो कि कुछ लोगों को दिक्कत दे सकती है। जैसे अगर आप ऐसे एरिया से हैं जहाँ पर फाइव जी के नेटवर्क कम है या फिर फाइव जी नेटवर्क फ्लक्चुएट करता है, तो मोटो वाले के अंदर फाइव जी से फोर जी के अंदर ऑटोमेटिक स्विच करने का ऑप्शन नहीं है, तो काफी लोगों को इससे दिक्कत होता है जिससे उनका फोन नॉट रीचेबल दिखाता है। पर सैमसंग के अंदर ऐसा कुछ नहीं है, तो ये चीज मोटो को बहुत ही जल्दी फिक्स करने की जरूरत है। इसके अलावा दोनों फोन डुअल माइक को सपोर्ट करता है। कॉल क्वालिटी दोनों की काफी अच्छी है। कॉल रिकॉर्डिंग की अगर बात करें तो मोटो वाले के अंदर आप साइलेंट कॉल रिकॉर्डिंग नहीं कर सकते, जबकि सैमसंग वाले में आप बिना बताए किसी को भी कॉल रिकॉर्डिंग कर पाओगे। स्टोरेज की बात करें तो दोनों phone hybrid SIM card slot के साथ आते हैं। दो सिम कार्ड एक साथ यूज कर सकते हो या फिर एक सिम कार्ड या फिर एक मेमोरी कार्ड। अब बात करते हैं दोनों फोन के कैमरास के, लेकिन उससे पहले कहीं पर भी आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक कर देना, साथ ही साथ एक अच्छा सा कमेंट कर देना ताकि वीडियो ज्यादा लोगों तक पहुंच सके। अब कैमरा में दोनों फोन के अंदर पीछे की तरफ आपको 50 मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिलता है, बट जी फिफ्टी फोर के अंदर आपको ओ I S का फीचर अलग से मिल जाता है और 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड दिया है, जबकि सैमसंग में ये सिर्फ 5 मेगापिक्सल का है। दोनों फोन के मेन कैमरा से अगर आप दिन में फोटोज लेते हो तो डिटेल्स आपको दोनों में ही काफी सिमिलर से देखने को मिलते हैं। फर्क आपको मिलेगा इनके कलर्स में और इनकी शार्पनेस में। मोटो जी फिफ्टी फोर के इमेज में हल्का सा कॉन्ट्रास्ट ज़्यादा होता है, शार्पनेस थोड़ी सी ज़्यादा देखने को मिलती है, तो फोटोज थोड़े से वार्म टोन के साथ में आते हैं। वही सैमसंग में थोड़े से ब्राइट और थोड़े से कोल्ड टोन के साथ में देखने को मिलते हैं। और जो सैमसंग वाला है ना, ये कलर्स को काफी ज्यादा कंसिस्टेंट रखता है, जो कि मोटो के अंदर देखने को नहीं मिलता। लाइट कंट्रोल और डायनेमिक रेंज दोनों फोन काफी अच्छे से करते हैं, लेकिन सैमसंग वाले के अंदर मुझे लाइट कंट्रोल थोड़ा सा ज्यादा बेटर लगा, जिसका रीजन ये भी हो सकता है कि मोटो वाले जो फोटोज होते हैं वो थोड़े से कॉन्ट्रास्ट के साथ आते हैं। बात करें पोर्ट्रेट शॉट्स की तो दोनों फोन काफी डिसेंट परफॉर्म करते हैं। एज डिटेक्शन भी आपको दोनों में ही लगभग सेम सा देखने को मिलेगा। अब रात के अंदर अगर इनका मेन सेंसर आप यूज करते हो, दोनों फोन के फोटोज ब्राइट होते हैं, लेकिन मोटो में ओ I S का सपोर्ट होने की वजह से हल्के से डिटेल्स आपको थोड़े से ज्यादा देखने को मिलेंगे। बात करें अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस की तो दोनों ही फोन के अंदर आपको डिसेंट परफॉर्म करते हुए नजर आएंगे। डिटेल्स वैसे तो दोनों में ही कम होते हैं, लेकिन जो सैमसंग वाला है वो लाइट कंट्रोल और जो कलर्स है उनको काफी ज्यादा कंसिस्टेंट रखता है, जो कि मोटो वाला नहीं रखता। अब वीडियोस की बात करें तो रेयर कैमरा से दोनों ही फोन में ten eighty P thirty F P S तक की वीडियोस आप बना सकते हो। मोटो में सिक्सटी एफ पी एस तक का ऑप्शन भी आपको मिल जाता है। क्वालिटी दोनों फोन में काफी अच्छी देखने को मिलती है और दोनों फोन के वीडियोस काफी स्टेबल होते हैं।
अब सेल्फी की बात करें तो मोटो में 16 मेगापिक्सल का सेल्फी है, वहीं सैमसंग के अंदर 13 मेगापिक्सल का। दिन में यूज करते हो तो डिटेल्स दोनों में सिमिलर से देखने को मिलते हैं। सैमसंग वाला स्किन टोन्स को थोड़ा सा ब्यूटीफाई करके दिखाता है, उसके अलावा जो फोटोज होते हैं उनमें कलर्स थोड़े से ब्राइट होते हैं, पर मोटो वाले के अंदर ये वार्म टोन के साथ में देखने को मिलते हैं। बाकी लो लाइट या फिर नाइट में अगर यूज करते हो तो डिटेल्स आपको दोनों में ही कम देखने को मिलते हैं, लेकिन सैमसंग वाला जहां फोटोज को ब्राइट कर देता है वही मोटोज में सेल्फी थोड़े से शार्प होते हैं। बाकी वीडियो की बात करें तो दोनों फोन के सेल्फी कैमरा से आप टेन एटी थर्टी एफपीएस तक के वीडियोस बना सकते हो। क्वालिटी दोनों में सिमिलर देखने को मिलती है, लेकिन मोटो वाले वीडियोस ज़्यादा स्टेबल होते हैं। अब कैमरा को लेकर ये सीन है कि क्वालिटी ऑलमोस्ट सिमिलर सी है, लेकिन मोटो वाले के अंदर जो कॉन्ट्रास्ट है वो थोड़ा सा ज़्यादा है और यहाँ पर जो फोटोज होते हैं वो थोड़े से वार्म टोन के साथ में आते हैं। ठीक है, वही सैमसंग के अंदर जो कलर्स है वो आपको कंसिस्टेंट मिलते हैं, साथ ही साथ फोटोज थोड़े से ब्राइट होते हैं। अब सवाल ये आता है कि दोनों में से कौन सा फोन परचेस करना चाहिए, तो मोटो जी फिफ्टी फोर में डेफिनेटली आपको परफॉर्मेंस ज़्यादा बेटर देखने को मिलती है। डुअल स्पीकर्स आपको मिलते हैं जो कि डॉल्बी ऑडियो को सपोर्ट करते हैं। बेस वेरिएंट के अंदर आपको एट जीबी रैम का ऑप्शन मिल जाता है, जबकि सैमसंग वाले में सिर्फ फोर जीबी और सिक्स जीबी के ही ऑप्शन है। बड़ी बैटरी होने के बावजूद ये फोन ज़्यादा कंफर्टेबल है, साथ ही साथ फास्ट चार्जिंग को भी सपोर्ट करता है और जो चार्जर है वो आपको बॉक्स के अंदर ही मिल जाता है, जबकि सैमसंग में आपको अलग से परचेस करना पड़ेगा। लेकिन वहीं सैमसंग में आपको जो डिस्प्ले क्वालिटी वो कमाल की देखने को मिलती है, क्योंकि सुपर एमोलेड पैनल है, हालांकि थोड़ा सा आउटडेटेड है बट क्वालिटी आपको काफी बढ़िया देखने को मिलती है। इसके अलावा सॉफ्टवेयर अपडेट्स को लेकर तो भाई इन्होंने कमाल कर दिया। तो लॉन्ग टर्म के हिसाब से अगर आप देख रहे हो तो ये phone one of the best phone है। लेकिन एक चीज आप ध्यान में रखना, फोर जीबी वेरिएंट परचेज मत करना। अगर आप ले भी रहे हो सैमसंग वाला फोन तो सिक्स जीबी वेरिएंट के साथ ही जाना। तो सब कुछ मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से बता दिया। अब आप खुद डिसाइड कर सकते हो आपको मोटो जी फिफ्टी फोर के साथ में जाना है या फिर सैमसंग के F15 के साथ में। बाकी वीडियो अगर पसंद आया, कहीं पर भी आपको लग रहा है कि वीडियो से थोड़ी वैल्यू मिली है तो वीडियो को लाइक कर देना, साथ ही साथ सब्सक्राइब करते हुए जाना। कोई भी सवाल हो तो नीचे कॉमेंट सेक्शन में भी आप मुझे पूछ सकते हैं। मैं मिलता हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।